हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E ClasseS में। और जैसा आपको पता है, कल हमने आर्मी के ओरिजिनल पेपर का सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान का टेस्ट लगाया था और आज ही हम उसी ओरिजिनल पेपर का जो गणित और रीजनिंग का सेक्शन है, यानी कि भाग तीन और भाग चार, इसका हम टेस्ट लगाने वाले हैं, राइट। तो सभी के सभी क्वेश्चन एमसीक्यू में होंगे, क्योंकि ये मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन हैं तो आपको कॉपी पेन की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो हो सके तो अपना कॉपी पेन साथ में लेकर ज़रूर बैठें और अपना टेस्ट लगाएं कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं। चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, ये ओरिजिनल पेपर है जो कि आपको ऐसे मिलेंगे, बट इसको मैंने पीडीएफ में कन्वर्ट कर दिया है। आप सभी के सभी क्वेश्चन मैच कर सकते हैं। बिल्कुल हमने क्वेश्चंस की रकम भी चेंज नहीं की है। तो यहाँ पर मैंने उन ओरिजिनल पेपर के क्वेश्चन को ऐसे प्रिपेयर किया है ताकि आपको टेस्ट लगाने में आसानी हो सके, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस के जो आंसर हैं उन पर निशान लगे हुए थे। तो अपना कॉपी पेन लीजिए और फटाफट से टेस्ट लगाइए। ऑप्शन मैच कीजिए, आपका कौन सा आंसर यहाँ पे आ रहा है। पहला प्रश्न है, एक परीक्षा में 400 विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए और 60% विद्यार्थी फेल हुए, तो परीक्षा में कुल कितने विद्यार्थियों ने भाग लिया? तो सॉल्व कीजिएगा। और देखिए, मैं ना सभी स्टूडेंट को साथ में लेकर चलता हूँ, कुछ नए भी होते हैं, कुछ जो है वो पुराने भी होते हैं, ठीक है। तो मैं बहुत ही आराम से सॉल्व कराऊंगा क्वेश्चन को। उससे पहले आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करके फटाफट से आंसर दे देंगे। तो यहाँ पर आपसे बोला है कि कुल कितने विद्यार्थियों ने भाग लिया। माना मैंने टोटल विद्यार्थी जो है वो 100% हैं। अगर कुल विद्यार्थी की बात कर रहा है तो 100% ही विद्यार्थी होंगे भाई, है ना। जिसमें से क्या कह रहा है कि 60% विद्यार्थी जो हैं वो हो गए फेल। आप देखिएगा कि 100 में से अगर 60% विद्यार्थी फेल हो गए तो यानी कि जो 40% विद्यार्थी होंगे वो क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे भाई। अब यहाँ पर देखो कि यहाँ पर पास हुए हैं 40% विद्यार्थी और जो पास होने वाले विद्यार्थियों की संख्या है वो 400 है, यानी कि इस 40% की वैल्यू जो है वो 400 के बराबर है। समझ में आया भाई? ये भी पासिंग स्टूडेंट हैं और ये भी पासिंग स्टूडेंट हैं। अब इसको सॉल्व कर दो, जीरो से आपकी जीरो कट गई, चार एकम चार और चार दहा चालीस। अब आपको दिखाई दे रहा है कि एक प्रतिशत की वैल्यू जो हमारी 10 आई है, हमको निकालने हैं कुल विद्यार्थियों ने कितनों ने भाग लिया, यानी कि 100% की वैल्यू। यदि एक प्रतिशत की वैल्यू 10 है तो 100% की वैल्यू क्या होगी, इस 10 को आपको 100 से गुणा कर देना है, तो 1000 जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन ए 1000 आंसर दिया है? तो सभी का आंसर बिल्कुल सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके सामने इस तरह से, फटाफट से आंसर देना है आपको भाई इसका।
निम्न में से क्या पंद्रह का वर्ग है? निम्न में से क्या पंद्रह का वर्ग है? तो कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था, इसको सोल्व करने का भी कुछ नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट होगा। पंद्रह का जो स्क्वायर होता है वो 225 होता है। ठीक है भाई, तो उम्मीद करूंगा सभी ने 225 आंसर करेक्ट दिया होगा, नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, पंद्रह गुणा पंद्रह करके आंसर निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा, यहाँ पे आपको सोल्व करना है कि राम ने बैंक से पचास हजार रुपये दस प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए उधार लिए। दो वर्ष के बाद वह बैंक को कितनी राशि लौटाएगा? ये आपको यहाँ पे आंसर देना है। तो सॉल्व कीजिएगा क्वेश्चन को, और मैं भी यहाँ पे आपको क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूँ। तो देखिएगा, राम ने बैंक से, इसमें लगेगा, सोचो कि उसने बैंक को कितनी राशि लौटाएगा, यानी कि उसने पचास हज़ार रुपये उधार लिए हैं यहाँ पर देखो, और अगर वो बैंक को भी राशि लौटाएगा यानी कि इसका जो ब्याज होगा वो भी इसमें लौटाएगा जोड़ के, यानी कि वो बैंक को क्या लौटाएगा, मिश्र धन लौटाएगा, है ना। मूलधन और अगर ब्याज जुड़ जाएं तो यहाँ पे मिश्रधन बन जाता है, यानी कि वो मूलधन तो लौटाएगा ही, साथ में उसका दस प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष का जो ब्याज लगेगा वो भी इसमें जोड़ के वो बैंक को लौटाएगा, है ना। तो हमको निकालना है मिश्रधन, जो कि मूलधन और ब्याज होता है। तो देखिएगा, सबसे पहले साधारण ब्याज निकालने का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, जो होता है आपका मूलधन गुणा दर गुणा समय, ओके। और इसको हम क्या करते हैं, सौ से भाग कर देते हैं। क्या इतना स्टेप सभी को समझ में आया है? उम्मीद करूंगा ये तो बेसिक चीज़ें होंगी। तो देखिएगा, वैल्यू पुट करेंगे, जो हमारी राशि है वो कितनी है भाई, पचास हज़ार है। दर हमको दे रखी है दस प्रतिशत, समय हमको दे रखा है दो साल का, और भाग हम किससे कर देंगे, सौ से कर देंगे। तो जीरो से हमारी जीरो कट गई है ना, और इसको हम सोल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा भाई, पाँच दूनी दस दूनी बीस, और बीस पंजे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको सोल्व करने के बाद आपका दस हज़ार आएगा, यानी कि जो आपका ब्याज आ गया वो दस हज़ार आ गया। आपको बैंक को कितनी राशि लौटानी है, जो मैंने आपको बताया है मिश्रधन लौटाना है, तो इस दस हज़ार में ये पचास हज़ार भी जुड़ेगा। सीधी सी बात है, समझ रहे हो ना, ये पचास हज़ार में ये हमारा दस हज़ार जो साधारण ब्याज आया है वो भी हम जोड़ देंगे तो हमारा करेक्ट आंसर कितना होगा, साठ हज़ार होगा। तो ऑप्शन डी जिन्होंने भी आंसर दिया है उन सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
और क्वेश्चन नंबर चार है आपके सामने स्क्रीन पर, फटाफट से आपको आंसर देना है कि आ और ब मिलकर किसी काम को चार दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि आ उसी काम को अकेले छः दिन में पूरा करे तो ब उस काम को अकेले कितने दिन में पूरा करेगा। ठीक है भाई, यहाँ पे ब मिसिंग है तो मैंने इसको यहाँ पे लिख दिया है। तो फटाफट सोल्व कीजिए अपना कॉपी पेन लेकर, और मैं भी इस क्वेश्चन को सोल्व करवा रहा हूँ। तो देखिएगा अ जो है और ब वो दोनों मिलकर किसी काम को चार दिन में करते हैं और अ उसी काम को अकेले छः दिन में करता है। अगर मैं इन दोनों का एलसीएम ले लूं तो हमारे पास टोटल वर्क आ जाएगा। इनका एलसीएम होगा भाई बारह, यानी कि जो हमारे पास कुल काम है वो कितना है, बारह है। अब देखो चार तिया बारह होता है और छः दूनी कितना होता है, बारह होता है। ये तीन और दो क्या है, इनकी कार्य करने की क्षमता आ गई और इनकी एक दिन की एफिशिएंसी आ गई। हमसे बोला है कि ब उस काम को अकेले कितने दिन में करेगा। टोटल काम हमारा बारह है जैसा हमने निकाला है। हमको अब ब की एफिशिएंसी निकालनी है। तो देखो भाई, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जो अ की एफिशिएंसी है वो दो है और यहाँ पे दोनों की एफिशिएंसी तीन है। यानी कि अगर इन दोनों की एफिशिएंसी में से अगर मैं अ की एफिशिएंसी घटा दूं तो हमारे पास सिर्फ ब की एफिशिएंसी बचेगी जो कि कितनी है, एक है। समझ में आया सभी को ये स्टेप? तो बारह को आप एक से भाग कर देंगे तो ब उस काम को अकेले बारह दिन में करेगा। क्या सभी का आंसर ऑप्शन डी सही है? जिन्होंने भी ऑप्शन डी को चूज किया है सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। तो देखिए ये आपका ओरिजिनल पेपर का टेस्ट हो रहा है, इसलिए आप इस वीडियो को बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते। आपको पूरा टेस्ट लगाना है और देखना है कि आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पर ठीक हो रहे हैं। चलो जी सॉल्व करो। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, यदि ए प्लस बी दस, बी प्लस सी बीस और सी प्लस ए तीस है तो ए प्लस बी प्लस सी का मान क्या होगा। तो कितना बेसिक क्वेश्चन है यहाँ पे, करते हैं इसका सॉल्यूशन। आप भी इसको फटाफट अपनी कॉपी में सॉल्व करके मेरे साथ आंसर मैच कीजिएगा कि आपको दे रखा है ए प्लस बी कितना दे रखा है, दस दे रखा है। नेक्स्ट लाइन में बोला है बी प्लस सी आपको दे रखा है कितना, बीस दे रखा है, और सी प्लस ए ये कितना दे रखा है आपको, ये दे रखा है तीस। अब यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर ए भी दो बार है, बी भी दो बार है और सी भी दो बार है। तो इसको हम पहले जोड़ लेते हैं। यहाँ पे अगर हम इनको जोड़ेंगे तो इसमें हमने दो ले लिया कॉमन, ठीक है भी, क्योंकि सभी चीज़ें दो दो बार हैं तो आपको दो कॉमन ले लेना है और यहाँ पे A plus B plus C हो जाएगा, ठीक है भाई। और आपको फिर यहाँ पर भी जोड़ना है, यहाँ पर आप जोड़ेंगे तो यहाँ पे आपका बनेगा साठ।
क्या सबको समझ में आया है इतनी स्टेप? तो देखो भाई, इस दो से आपका ये साठ कैंसिल होगा तो यहाँ पे कितना आएगा, तीस आएगा। तो a plus B plus C की वैल्यू कितनी है, तीस है, और आपको क्वेश्चन में यही निकालना है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जिन्होंने भी आंसर दिया है तीस, उन सभी का आंसर बिल्कुल सही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उम्मीद करूंगा समझ में आया होगा सभी को कैसे इस क्वेश्चन को सोल्व करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके सामने, एक्स स्थान पर कौन सा अंक आएगा यदि डेढ़ सौ का सैंतीस प्रतिशत माइनस एक हज़ार का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव प्रतिशत बराबर एक्स है। तो यानी कि आपको बेसिकली वन फिफ्टी इंटू थर्टी सेवन बटे में सौ माइनस आपको एक हज़ार का ज़ीरो पॉइंट पाँच, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच, तो यहाँ पे पाँच, दो डिजिट छोड़ के आपका जीरो है तो यहाँ पे सौ, और फिर प्रतिशत का भी नीचे अलग से सौ आएगा। ठीक है भाई, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, इसकी वैल्यू आपको x दे रखी है, यानी कि अगर आप इसको सोल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो पहले आपका जो जो कैंसिल हो रहा है आप उसको कैंसिल कर दो भाई। तो यहाँ पर देखिएगा, इस चार जीरो से हमारी ये चार जीरो कैंसिल हो गई, इस एक जीरो से हमारी ये एक जीरो कैंसिल हो गई, पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस। ठीक है जी, तो इसको सोल्व करने के बाद हमारा कितना आएगा, सात तिया इक्कीस, यहाँ पे आएगा आपका एक सौ एक, एक सौ ग्यारह बटे में दो माइनस फाइव बाई वन बराबर एक्स। क्या इतना स्टेप सभी को समझ में आया है? तो अब देखो भाई, इसका अगर आप एलसीएम लोगे तो इस क्वेश्चन को आप बहुत आसानी से सोल्व कर लोगे। यहाँ पर थोड़ा स्पेस कम है तो इसको मैं मिटा देता हूँ पहले। यहाँ पर देखिएगा 111 अपॉन में टू माइनस फाइव अपॉन में वन, इसको आपको सोल्व करना है। तो इनका एलसीएम कितना आएगा भाई, यहाँ से दो आएगा। ठीक है भाई, तो यहाँ पे 111 माइनस दस होगा। उम्मीद करूंगा एलसीएम तो सभी को लेना आता ही होगा। ओके, तो देखो भाई यहाँ पे आपका बनेगा कितना, 101 अपॉन में टू। इसको अगर आप सोल्व करेंगे तो यहाँ पे बनेगा दो पंजे दस, जीरो, दो पंजे दस, यानी कि पचास पॉइंट पाँच। तो क्या जिन्होंने भी ऑप्शन बी आंसर दिया है उन सभी का आंसर बिल्कुल सही है। क्या सभी ने ऑप्शन बी आंसर दिया है? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है कि यदि मूलधन तीन हज़ार रुपये पर पाँच प्रतिशत वार्षिक और समय दो वर्ष के लिए हो तो साधारण ब्याज ज्ञात करो। फिर से वही क्वेश्चन है, उसमें बस मिश्रधन निकालना था, इसमें सिर्फ साधारण ब्याज निकालना है। तो साधारण ब्याज का फॉर्मूला मैं दोबारा लिखना चाहूँगा, जो कि होता है आपका मूलधन गुणा दर गुणा समय।
ठीक है जी, और अपॉन में हमारा हंड्रेड से भाग होता है। तो यहाँ पर आपको वैल्यू वैल्यू पुट करनी है सीधा। मूलधन आपको कितना दे रखा है प्रश्न में, जो कि आपको दे रखा है तीन हज़ार रुपये, दर आपको पाँच प्रतिशत दे रखी है और समय आपको दे रखा है दो वर्ष का। इसको आपको क्या करना है, सौ से भाग करना है, बस जीरो से आपकी जीरो कैंसिल हो गई, पाँच दूनी दस और दस को आप तीन तीस से गुणा करेंगे तो कितना होगा, तीन सौ होगा। तो यहाँ पर क्या तीन सौ सभी का बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, ऑप्शन सी भाई तीन सौ आपका राइट आंसर होगा। ओके, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उससे पहले बोलूंगा जिन्होंने अभी तक हमारा यह वीडियो लाइक नहीं किया है, आपको पहले ये वीडियो को लाइक करना है भाई, और जो लोग नए हैं यहाँ पे उनको ये चैनल सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों से भी शेयर करना है। क्वेश्चन नंबर आठ को सोल्व कीजिए फटाफट से कि एक वृत्त की परिधि अट्ठासी मीटर है तो उसकी त्रिज्या ज्ञात करो। तो देखिएगा यहाँ पे इसको कैसे सोल्व करेंगे कि पहले आपको वृत्त की परिधि का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो जो कि फॉर्मूला होता है टू पाई आर. ओके, अब देखो त्रिज्या जो है यानी कि इसको हम बोलते हैं आर रेडियस, ये आपको निकालनी है। तो देखो भाई दो गुणा पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात होती है। आर हमको पता नहीं, यहाँ पे हमने लिख दिया आर। तो ये टू पाई आर जो है यह वृत्त की परिधि का फॉर्मूला हो गया। और वृत्त की परिधि आपको दे रखी है कितनी, अठासी, तो ये दोनों बराबर होंगी एक दूसरे के। क्या सभी को स्टेप समझ में आया है? आप देखो, आप इसको डायरेक्ट कर लिया करो कि 22 दूनी कितने होते हैं, 44 होते हैं, कैंसिल हो गया, और 44 दूनी कितना हो गया, अट्ठासी हो गया, राइट। अब ये सात यहाँ जाके दो से गुणा हो जाएगा, तो यहाँ से आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चौदह आ जाएगी, और ये चौदह ही आपका करेक्ट आंसर होगा। हमको आर की वैल्यू ही निकालनी थी। तो क्या ऑप्शन ए सभी ने आंसर सही दिया है? फटाफट से आपको आंसर दे देना था। ऑप्शन ए चौदह जो है इसकी त्रिज्या होगी, बिल्कुल सही आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके सामने स्क्रीन पर कि एक वर्गाकार खेत की प्रत्येक भुजा को 10 मीटर मापा गया, तब खेत का परिमाप कितना होगा? करो जी इस क्वेश्चन को फटाफट से सोल्व। तो यहां पर देखिएगा कि जो वर्गाकार खेत की भुजा है यानी कि जो आपको ए दे रखा है वो आपको दे रखा है दस। अगर वर्ग का परिमाप होगा तो वो होगा फोर ए, यानी कि जो भुजा है उसको हम चार से गुणा कर देंगे। कितना आसान प्रश्न दिया था कि आपको दस को सीधा चार से गुणा करना है परिमाप निकालने के लिए, और चालीस आपका करेक्ट आंसर होगा। सभी को पता था ना कि जो वर्ग का परिमाप होता है वो होता है आपका चार गुणा भुजा। बस आपका चालीस यहाँ से करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर दस देखिएगा, दस है आपके सामने स्क्रीन पर, इसको फटाफट से आपको सोल्व करना है।
और इसको सोल्व करने के लिए आपको क्या करना होता है, पहले जो ब्रैकेट के अंदर वाली चीज़ें हैं उसको सोल्व करना है। कुछ लोग यहीं पे मल्टीप्लाई वगैरह करने लग जाते हैं जो कि गलत है। पहले ब्रैकेट के अंदर सोल्व होगा, उसके बाद आपका बाहर सोल्व होगा। बोर्ड मास वाला सूत्र लगेगा कि पहले भाग, फिर गुणा, फिर घटा या फिर माइनस, ठीक है ना, या फिर जोड़। तो यहाँ पर भाग और गुणे का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है ब्रैकेट के अंदर, तो यहाँ पे आपको ऐसे ही सोल्व करना है पहले। तो बढ़ते हैं सॉल्यूशन पे, देखिएगा चौदह प्लस छः कितने होते हैं, बीस होते हैं, और बीस माइनस फाइव आपको दे रखा है यहाँ पे, और बाहर आपका दो है। तो बीस में से पाँच गए पंद्रह, और ये दो है यहाँ पे गुणा होगा क्योंकि ब्रैकेट के बाहर है, तो पंद्रह गुणा दो कितना होता है भाई, तीस होता है। क्या इस प्रश्न का ऑप्शन सी सभी ने सही आंसर दिया है? तीस जो है इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं और देखिएगा मैथ के सेशन के बाद हमको रीजनिंग भी सॉल्व करना है, तो आपको वीडियो बिल्कुल भी छोड़कर नहीं जाना है, ठीक है। और ज़्यादा हम स्लो आज क्वेश्चन कर भी नहीं रहे हैं तो आपका ज़्यादा समय नहीं लग रहा होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह को सॉल्व करो भाई, नौ, बारह और अठारह का एलसीएम निकालो। तो देखो इसके दो तरीके हो सकते हैं, एक स्टूडेंट यूज़ करता है नौ, बारह और अठारह, कुछ इस तरह से आप तालिका बनाकर इसको सॉल्व करते हो, ठीक है भाई। बट मैं ऐसे सॉल्व नहीं करूँगा। यहाँ पर देखिएगा नौ और अठारह में देखो ऐसी कौन सी संख्या है। पहले आपको एलसीएम बताता हूँ क्या होता है। देखो जो एलसीएम होता है ना, वो सबसे छोटी से छोटी संख्या जो इन सब पे भाग हो जाए वो एलसीएम कहलाती है भाई, ठीक है। तो देखो हमको पहले नौ और बारह का एलसीएम निकाल लेना है। कितना होता है नौ और अठारह का, पहले नौ और अठारह का निकालो। नौ और अठारह का एलसीएम होगा आपका अठारह, ठीक है भाई, क्योंकि अठारह ऐसी छोटी संख्या है जो नौ से भी भाग हो रही है और अठारह से भी भाग हो रही है। तो इन दोनों का एलसीएम तो आपका निकल गया। अब आपका बच्चा बारह, यहाँ पे आप लिख दो बारह, ठीक है। अठारह और बारह का एलसीएम निकालो भाई, तो यहाँ पे छत्तीस ऐसी संख्या है जो बारह और अठारह दोनों से भाग हो रही है, तो छत्तीस आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए जो एलसीएम आएगा वो आएगा आपका थर्टी सिक्स, राइट। तो आप ऐसे करके भी एलसीएम निकाल सकते हो, कॉमन फैक्टर इसमें ढूंढ ढूंढ के, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका बारह है यहाँ पे कि चालीस से अस्सी तक की सभी सम संख्याओं का योग क्या होगा। अब इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम होने वाली है, बट आपके एग्जाम में पूछा गया है तो मैंने भी इंक्लूड किया है भाई। फटाफट से सॉल्व करो इसको, कैसे सॉल्व करोगे तो देखो आपके पास दो तरीके हैं, ठीक है भाई। यहाँ पे आप चालीस की जगह इकतालीस कर लो, ठीक है भाई। इकतालीस से अस्सी तक की सभी सम संख्याओं का योग। दोबारा पढ़ लो, मैंने क्वेश्चन क्या लिखा है, इकतालीस से अस्सी तक की सभी सम संख्याओं का योग क्या होगा।
ठीक है भाई, चालीस नहीं है, इकतालीस है। अब देखो सभी सम संख्याओं का योग क्या होता है आपको ये पता होना चाहिए, n गुणा n प्लस वन अपॉन में बस n गुणा n प्लस वन जो है ये आपका सम संख्याओं का योग होता है। ये होता है भाई फॉर्मूला, ठीक है, इसको आप ध्यान रखेंगे। तो देखो हम सीधा इकतालीस से अस्सी तक की सम संख्याओं का योग नहीं निकाल सकते। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले हम एक से लेके अस्सी तक की सभी सम संख्याओं का योग निकाल देंगे, समझ में आया, और हम एक से लेके चालीस तक की सभी सम संख्याओं का योग निकाल देंगे। अब देखो अगर मैं एक से लेके अस्सी में से एक से लेके चालीस तक की सम संख्याओं का योग घटा दूंगा तो हमारे पास क्या बनेगी, इकतालीस से लेके अस्सी तक की सम संख्याओं का योग बचेगा। क्या ये स्टेप सबको समझ में आया है? इस क्वेश्चन को आप ऐसे ही सॉल्व करेंगे, नहीं तो आप बयालीस, चौवालीस, छियालीस, अड़तालीस करके अस्सी तक लिखेंगे तो सुबह हो जाएगी, आपका पेपर ख़त्म नहीं होगा। ठीक है भाई, तो देखिएगा इसको कैसे सॉल्व करेंगे। पहले हम निकालेंगे एक से लेकर, यहाँ पे इकतालीस है, दोबारा कर देता हूँ, ठीक है, एक से लेकर चालीस तक की सम संख्याओं का योग। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें देखने है कि एक से लेकर चालीस में सम संख्याएं कितनी होंगी टोटल। तो सम संख्याएं तो आपको पता है कि दो दो का अंतर होता है भाई। तो अगर यहाँ पे मैं चालीस को दो से भाग करूँगा तो मेरे को पता है टोटल जो बीस हैं वो सम संख्याएं होंगी। इस क्वेश्चन को ध्यान से समझो भाई, एक से लेकर चालीस में टोटल सम संख्याएं बीस होंगी, है ना। अब देखो n गुणा आपको n प्लस वन लगाना है सम संख्या निकालने के लिए। N जो होता है वो क्या होती है, लास्ट की संख्या होती है जो आपको दे रखी है बीस। तो यहाँ पे आप करेंगे बीस गुणा इक्कीस, तो यहाँ पे कितना आएगा आपका, दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी कि चार सौ बीस आ गया। समझ में आया सभी को? अब आप क्या करो, एक से लेके अस्सी तक का भी निकाल लो, ठीक है, एक से लेके चालीस तक तो आपका चार सौ बीस आ गया, एक से लेके अस्सी तक भी निकाल लो। तो अस्सी के बीच में अगर मैं अस्सी को दो से भाग कर दूं तो यहाँ पे जो है चालीस जो है वो सम संख्याएं होंगी, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपको पता लग गया कि एक से लेके अस्सी में सम संख्याएं जो होंगी वो कितनी होंगी, चालीस होंगी। तो निकालो इसका भी n गुणा n प्लस वन यानी कि चालीस है, इसका क्या करोगे आप, चालीस गुणा इकतालीस कर दोगे, n गुणा n प्लस वन। सबको समझ में आ रहा है ना यहाँ पे? तो देखो चार एकम चार, चार चौके सोलह, यहाँ पे आ गया जीरो, सोलह सौ चालीस। अब मैंने शुरू में ही आपको बताया था कि एक से लेके अस्सी तक सम संख्या निकाल कर एक से लेके चालीस तक की यदि आप माइनस कर दोगे तो चालीस से आगे कितना है, इकतालीस से लेकर अस्सी तक की सम संख्याओं का योग आ जाएगा। तो ऐसे सॉल्व करो भाई, देखो सोलह सौ चालीस में से आपको चार सौ बीस घटाना है और आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा कि सोलह सौ बीस में से मैं घटा देता हूँ चार सौ बीस, जीरो जीरो ठीक है, दो एक, सोलह सौ चालीस है, सॉरी, ठीक है भाई। तो यानी कि 1220 जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी को समझ में आया है? सभी को क्वेश्चन लग रहा होगा कि लंबा है, बट इतना लंबा नहीं है, मैंने समझाया है तो इसलिए टाइम लिया है। अगर आप खुद से सोल्व करेंगे तो आप फटाफट सोल्व कर देंगे, आपको बस कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है जी। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर तेरह जो है वो है कि एक आयत की लंबाई 40 मीटर तथा क्षेत्रफल 1200 वर्ग मीटर है, तो आयत का परिमाप क्या होगा? तो देखो भाई, पहले आयत का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, है ना। और आयत का जो परिमाप होता है वो होता है टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, यानी कि लंबाई जमा चौड़ाई। हमको ये निकालना है। आपको लंबाई दे रखी है कितनी, 40 मीटर, चौड़ाई हमको यानी कि ब्रेथ जो है हमको वो नहीं दी, हमको पहले ब्रेथ निकालनी है तभी हम इसको सोल्व कर पाएंगे। तो देखिएगा यहाँ पर मैंने लंबाई गुणा चौड़ाई कर दिया, ओके। और यहाँ पे आपको क्षेत्रफल आपको दे रखा है 1200, तो लंबाई गुणा चौड़ाई ये भी क्षेत्रफल है और ये भी क्षेत्रफल है, दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। समझ में आ रहा है ना सभी को? तो देखो जीरो से जीरो कैंसिल कर दिया आपने, चार से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे तीस आ जाएगा। तो आपको पता लग गया कि ये जो आपका बी है वो कितना है, तीस है, यानी कि चौड़ाई आपकी कितनी आ गई, तीस आ गई। अब आपको ये निकालना है स्टेप ऊपर वाला, ठीक है जी, ये आपका परिमाप का सूत्र होता है। तो देखो दो, एल आपका है चालीस, बी हमने कितना निकाला है भाई, तीस निकाला है, ठीक है। तो यहाँ पे दो कर दो, चालीस और तीस कितने होते हैं, सत्तर होते हैं। तो सत्तर को आपको दो से गुणा करना है और एक सौ चालीस जो है वो आपका परिमाप आ जाएगा। क्या सभी को समझ में आया है ये वाला क्वेश्चन? उम्मीद करूंगा समझ में आया होगा। जिन्होंने भी ऑप्शन ए दिया है एक सौ चालीस, उन सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिएगा, इसको फटाफट से सोल्व करना है आपको कि एक कार एक सेकंड में दस मीटर की दूरी तय करती है, उसकी किलोमीटर प्रति घंटे में आपको चाल ज्ञात करनी है। तो आपको पता है कि ये देखो एक सेकंड में दस मीटर, यानी कि मीटर प्रति सेकंड में आपको चाल दे रखी है कितनी, दस दे रखी है। और मीटर प्रति सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए आपको क्या करना होता है, अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करना होता है। उम्मीद करूंगा सभी ने इसका आंसर, सभी के आंसर आने भी लगे होंगे। तो देखो दस को आपको क्या करना है, अठारह बटे पाँच से गुणा करना है, तभी आप इसकी किलोमीटर प्रति घंटा में चाल निकाल पाओगे।
तो पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस, अठारह दूनी कितने होते हैं, छत्तीस होते हैं। तो ये छत्तीस जो है किलोमीटर प्रति घंटे में आपकी चाल आ गई। तो यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन डी को दिया है छत्तीस, उन सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह है, उम्मीद करूंगा समझ में आया होगा। और ये लास्ट प्रश्न है भाई गणित का, इसके बाद आपको स्कोर कमेंट करना है, स्कोर आपका कितना हुआ है पंद्रह प्रश्नों का गणित का। फिर हम रीजनिंग के भी चार क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, राइट। तो देखिएगा कि किसी वस्तु को चार सौ रुपये में खरीद कर पाँच सौ रुपये में बेचने पर कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला यानी कि प्रॉफिट प्रतिशत का फॉर्मूला होता है प्रॉफिट गुणा सौ अपॉन में सीपी, यानी कि लाभ गुणा सौ भाग क्रय मूल्य। तो देखो चार सौ में कोई चीज़ खरीदी, उसको पाँच सौ रुपये में बेच दिया, कितने का लाभ हुआ है भाई, सभी को दिखाई दे रहा है यहाँ पे सौ का लाभ हुआ है, है ना। और फॉर्मूला है लाभ गुणा सौ, क्रय मूल्य हमारा कितना है यहाँ पे चार सौ है, क्योंकि हमने चार सौ में चीज़ खरीदी थी, तो भाग आपको चार सौ से कर देना है और आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा प्रॉफिट परसेंट। तो देखो जीरो से आपकी जीरो कट गई, चार से कैंसिल करो भाई इसको, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, तो पच्चीस प्रतिशत का उसको क्या हुआ है, लाभ हुआ है। ऑप्शन बी क्या सभी ने सही आंसर दिया है, 25% का उसको प्रॉफिट हुआ है। तो ये आपके ओरिजिनल पेपर के पूरे पंद्रह क्वेश्चन हमने यहाँ पे सॉल्व किए हैं और मेरे साथ साथ आपने भी सॉल्व किए हैं। बताना आपका इन पंद्रह क्वेश्चनों में स्कोर कितना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो हमारा पार्ट चार है रीजनिंग का, इसको आपको कंप्लीट देखना है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो है यहाँ पर भी सिर्फ पाँच प्रश्न आते हैं और इस पाँच प्रश्न में से वो तीन या चार ही ठीक कर पाते हैं, तो बाकी के एक या दो कौन ठीक करेगा वो भी आप ही को ठीक करने हैं, ठीक है, क्योंकि मेरिट बहुत ऊपर जाती है। तो आपको रीजनिंग जो है पांचों की पांचों क्वेश्चन ठीक करने हैं। इस क्वेश्चन को सोल्व करो भाई, और रीजनिंग के ऊपर मैं अलग से आपको क्लासेस दे चुका हूँ तीन चार, उनको भी जाकर देखिएगा। कि अरुण ने कहा कि यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है, अरुण का उस लड़की से क्या रिश्ता है। तो देखिए ब्लड रिलेशन के लिए मैं जब भी आपको क्वेश्चन सोल्व कराता हूँ, मैं हमेशा इसका बेसिक बताता हूँ कि मैं आपको कैसे सोल्व करवाने वाला हूँ, ठीक है भाई। कुछ लोगों को पता भी होगा जो शुरू से जुड़ रहे हैं, बट मैं फिर से बोलूँगा कि मुझे सभी को लेकर चलना है, इसलिए मैं दोबारा से बेसिक बताऊंगा। आप कॉपी पेन लेकर अपना क्वेश्चन सॉल्व कीजिए जिसको यह क्वेश्चन आता है। तो देखो भाई, जो मेल होगा वो प्लस का साइन लिखेंगे उस पर हम, फीमेल पे हम साइन लिखेंगे माइनस का, राइट। और जो भाई और बहन होंगे या फिर भाई और भाई होंगे वो हमारी सीधी लाइन में होंगे, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। पति और पत्नी जो होंगे वो बराबर होंगे।
इसको हम ऐसे लिखेंगे, और माता और पिता और बेटा और बेटी जो है वो ऐसे होंगे, यानी कि जो फादर और मदर होंगे वो ऊपर लिखेंगे हम, और सन और डॉटर होंगी उसको हम नीचे लिखेंगे। ठीक है, ये आपका बेसिक है, आपको ये पता होना चाहिए। अब मैं क्वेश्चन को सोल्व करूंगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिएगा यहाँ पे बोला है कि अरुण ने कहा कि यह लड़की मेरी माँ के, यानी कि अरुण की जो माँ है, माँ ऊपर जाएगी ना, उस पर हम साइन लिखेंगे माइनस का, अरुण पे हम साइन लिखेंगे प्लस का। मेरी माँ के पोते, अब इसकी जो माँ है इसका पोता कौन होगा? जो अरुण का लड़का होगा वो इसकी माँ का पोता होगा। समझ में आई बात? अब लड़का है तो नीचे जाएगा क्योंकि अरुण जो है वो पिता बन गया है इस लड़के का। इतना स्टेप सभी को समझ में आया कि मेरे पोते की पत्नी है। अब ये पोता ये है, पोते की पत्नी, पति पत्नी को हम बराबर से लिखेंगे, मैंने आपको बताया था। ये पत्नी हो गई, इस पे साइन लिख दिया मैंने माइनस का। ओके, अब देखो अरुण का उस लड़की के साथ क्या रिश्ता है। ये है अरुण, इस लड़की के साथ बताना है क्या रिश्ता है। तो अरुण इस लड़की का क्या लगेगा भाई? इसके पति का अगर फादर है अरुण, तो अरुण इस लड़की का ससुर लगेगा। क्या ऑप्शन ए सभी को समझ में आया है और सभी ने आंसर सही दिया है? मैच करते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे बढ़ते हैं हम फटाफट से कि यदि सिस्टर को हम ये लिखेंगे, अंकल को हम यह लिखेंगे और बॉय को हम यह लिखेंगे, तो सन को हम कैसे लिखेंगे? तो ऐसे प्रश्नों में आपको क्या करता है, ये जो सन का कोड है ना, आपको इन्हीं में से छांटना होता है। ठीक है, कुछ लोग क्या करेंगे भाई, एस की वैल्यू इंग्लिश में, जैसे ओ इंग्लिश में पंद्रह नंबर पे आता है, एन चौदह नंबर पे आता है, ऐसे करके देखेंगे। ऐसे नहीं करना है, आपको इन्हीं में से ये प्रश्न छांटना है। ठीक है भाई, तो देखो भाई इसको सोल्व करते हैं। एस, एस जो है ये आपका पहले नंबर पे है यहाँ पे, और एस की वैल्यू आपको यहाँ पे पाँच दे रखी है, तो आपका आंसर जो है वो शुरू में पाँच से स्टार्ट होगा। तो अगर आप स्मार्ट वर्क करोगे तो आपको आगे सोल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। ऑप्शन बी ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें आंसर पाँच से स्टार्ट हो रहा है। फिर भी आप सोल्व कर सकते हैं कि जो ओ है और यहाँ पे ओ आ रहा है बॉय में, यानी कि ओ की वैल्यू कितनी है भाई, दो है यहाँ पे, दो, और एन की वैल्यू चार, आपका आंसर पाँच सौ चौबीस ही आएगा। ठीक है जी, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन आपको मैच करते जाना है कि आपके कितने ठीक हैं। अठारह क्वेश्चन आंसर दो भाई फटाफट से, एक बार जल्दी से आंसर दे दो इसका कि यहाँ पे कौन सी सीरीज फॉलो हो रही है, रिक्त स्थान पर क्या आएगा। तो देखेंगे सभी को पता लग रहा है ये एक का स्क्वायर है, ये चार जो है ये दो का स्क्वायर है, ये तीन नौ जो है ये तीन का स्क्वायर है, ये सोलह चार का है, ये पच्चीस पाँच का स्क्वायर है, छत्तीस छः का स्क्वायर है, तो आगे आपका सात का स्क्वायर आएगा इस खाली स्थान में। सात का स्क्वायर कितना होता है भाई, फोर्टी नाइन होता है। तो यहाँ पे फोर्टी नाइन आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन सी क्या सभी ने सही आंसर दिया है?
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। यहाँ पे आपको बताना है, देखो संबंध छांटना है सही सही कि पक्षी जो है वो पक्षी वर्ग से संबंधित है तो आदमी किस वर्ग से संबंधित है। तो आपको यह पता होना चाहिए, ये आपका प्रश्न बन गया जनरल नॉलेज का कि मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम है वो होता है होमो सेपियंस, यानी कि जो आदमी है वो होमो सेपियंस वर्ग से संबंधित है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है और आज का लास्ट प्रश्न है, इसको मैच कीजिए फटाफट कि वृक्ष की एक पंक्ति में एक वृक्ष दोनों तरफ से पांचवें स्थान पर है, उस पंक्ति में कुल कितने वृक्ष होंगे? तो देखो भाई, वृक्ष इधर से भी पांचवें नंबर पे है और वृक्ष इधर से भी पांचवें नंबर पे है। अगर हम इनको जोड़ देंगे तो यहाँ पे टोटल हो जाएंगे दस। बट आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो वृक्ष जो है वो दो बार काउंट हो गया, एक ही वृक्ष इधर से भी काउंट हुआ है और एक ही वृक्ष जो है उधर से भी काउंट हुआ है। तो हम एक साइड का वृक्ष यानी कि एक वृक्ष हम माइनस कर देंगे, तो टोटल कितने वृक्ष हैं पंक्ति में? टोटल नौ वृक्ष हैं। क्या ऑप्शन है सभी ने सही आंसर दिया है? उम्मीद करूंगा सभी को समझ में आया होगा ये वाला क्वेश्चन भी। तो गाइज ये थे आपके पूरे बीस प्रश्न, भाग तीन मैथ और भाग चार रीजनिंग। अब आपको टोटल बताना है कि इस 20 प्रश्न में से आपके कितने प्रश्न ठीक हुए हैं, बिल्कुल ऑनेस्टली, ठीक है भाई, क्योंकि आपका ओरिजिनल पेपर का टेस्ट लगवाया है। तो गाइस यही था आज का वीडियो, उम्मीद करूंगा जिन्होंने अभी तक, और हाँ इसकी आप चाहे तो पीडीएफ भी बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, हमारे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ जाकर आप इसकी पीडीएफ को बिल्कुल फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।